और बड़ी खबर मुझफर नगर से आ रही है बड़ी खबार मुझफर नगर से मतगर्णा केंदरों पर भारी लापरवाही देखने को मिली है मुझफर नगर में भी मतगर्णा केदर के बाहर पॉलिंग एजेंटों की भारी भीड उमर पड़ी है जो हाल बागपत का था जो हाल श्रावस्ती का था वही हाल मुझफवर नगर का लाइन में लगे हैं मतगर्णा एजेंट और इन पर पुलिस ने लाठिया चलाई है तस्वीरे देखिए ये देखिए सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उर दाई है कोरोना का कोई खौफ नहीं है पुलिस कर्मियों को मशक्कत करनी पड़ दाई है लाठी चलानी पड़ दाई है इने समझाने के लिए कि भाई मान जाओ दोगच की दूरी है जरूरी लेकिन बाप जुदिस के ये ऐसे नादान है जो समझने को तयार नहीं है ये हैरत में डाल दे लिए ये तस्वीरे आप देखिए और आपको हैरान की होगी देखिए कैसे एक दूसरे से चिपके हुए हैं ये लोग, कैसे चिपके हुए हैं, भीड धका दे रहे पीछे से, ये लोग खुद तो साक्रमित होगें, ये दूसरों को भी साक्रमित करेंगे, आप अंदाज़ा लगाईए कि कितना बड़ा अपरात कर रहे हैं, ऐसे वक्त मे जब आम आदमी असाहा हैं और ये भी आम आदमी ही हैं, उसके बाद ये क्या कर रहे हैं, और पुलिस के अधिकारी मौजूद हैं यहाँ पर तो, यहाँ तो मुस्तेदी हैं पुलिस के अधिकारियों के, लेकिन उसके बाद भी ये कम पढ़ रहे हैं, भीड इते ही जादा ह और देखे कैसे चिपके हुएं, कितना दमाव है इस भीड पर देखे कि सोशल डिसेंसिंग क्या तो खेर छोड़ दिए, कितना दमाव है, उसे से चिपके हुएं, यानि कि कुल मिलाकर जब एक एक करके भीड पहुँच रही थी, यहाँ पर पहले से विवस्त नहीं किया गया भीड आए, अपने मुताबिक खड़ी हो गए, और उसके बाद पुलिस करनी आभी मशकत कर रहे हैं, मशकत पहले कर देतें, पहले ही वापस सरकल बना दिये जातें, तो यह नौबत नाती, राज्या, निर्वाचन, आयो, कि अदिकारी इन तस्विरों को देखें, और इन तस्विरों पर उनकी जवाबते ही बनती है, कि जवाबते हैं, जो जवाब होते रहे थे, और यही वज़ा है कि यह कहा जा रहा है, कि पेपरों में यह लोग बहुत अच्छी जानकारिया देते हैं, कि हमने यह तैयारिया कि हैं, इस तरह से हम लोग काम करेंगे, सारी जान पर पर भी लोग एक दूसरी से चितके हुए हैं झाल झाल